रीस्टार्ट होने के बाद ये अपडेट हो गया होगा। चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे आप चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये अपडेट हो चुका है, यहाँ पे आ चुका है 25158। तो इस तरह से आप इसको अपडेट कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं इस अपडेट के अंदर क्या क्या चेंजेस हुआ है, क्या क्या नए फीचर आया, क्या क्या बग फिक्स हुआ है, वो सब देखेंगे। सबसे पहला अपडेट ये है कि जो ये अपडेट आया है इसका आईएसओ इमेज आपको मिल जाएगा। इसका आईएसओ डाउनलोड करने के लिए दिख जाएगा। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आके आप यहाँ पे चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इसके आईएसओ डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा window 11 insider dev channel के लिए यहाँ पे build वर्जन 25158 यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इस तरह से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको कंफर्म के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा। अब आप यहाँ पे अपने हिसाब से लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपको लैंग्वेज रखना है यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे क्लिक करके आईएसओ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। आप देख रहे हैं इस तरह से आप आईएसओ फाइल इस वर्जन का आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद जो इस अपडेट के अंदर नया फीचर मिलेगा आपको यहाँ पे विजेट के अंदर मिलेगा। यहाँ पे जो विजेट का नोटिफिकेशन होता है, मान लीजिए यदि आप यहाँ पे बहुत सारा विजेट आप सेट कर रखे हैं तो कौन से विजेट यानी किस विजेट के अंदर यह अपडेट आया है यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन मिलना आप शुरू हो जाएगा। पहले यहाँ पे नोटिफिकेशन नहीं आता था, कोई भी चीज अपडेट होता था, तो अभी आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन मिलना शुरू हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपको टॉप पे क्या चीज का न्यू वर्जन अपडेट आया है यानी क्या नोटिफिकेशन आया है उसका डिटेल आपको टॉप पे ही दिख जाएगा। तो इजीली आप पता कर सकते हैं यहाँ पे जो भी आप सेट कर रखे थे इनमें से कौन सा अपडेट आया है, किसके अंदर कुछ चेंजेस हुआ है, यहाँ पे आपको टॉप पे ही दिख जाएगा। तो ये नया फीचर आया है, बहुत ही अच्छा है और रेंडमली यहाँ पे आपको अपडेट होता रहेगा, चेंजेस होता रहेगा। तो ये भी चीज इस अपडेट के अंदर आ चुका है। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे पहले डेस्कटॉप के ऊपर यहाँ पे वेब सर्च करने के लिए एक आइकन आता था, यहाँ पे आइकन आता था। यहाँ पे राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप शो मोर के ऑप्शन पे क्लिक करते थे तो यहाँ पे इनेबल करने के लिए आ जाता था। अभी उसको यहाँ से रिमूव कर दिया है। अब आपको वो चीज यहाँ पे दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे पहले वाला सर्च को हटा के इसी सर्च के अंदर वेब के लिए भी कर दिया है। यहाँ से आप सिस्टम को सर्च करने के लिए भी कर सकते हैं और वेब सर्च करने के लिए भी कर सकते हैं, यानी दोनों सर्च आपको यहीं से काम करेगा। अलग अलग जाके आपको सर्च करने की जरूरत नहीं है। यदि आपको वेब के लिए भी सर्च करना है तो यहाँ से क्लिक करके आप यहाँ पे जो भी आप सर्च करना चाहते हैं, यूट्यूब सर्च करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप यूट्यूब सर्च कर सकते हैं। इसी तरह यदि आपको कोई फाइल सर्च करना है तो यहाँ पे आप फाइल भी सर्च कर सकते हैं। आप देख रहे हैं इस तरह से आपको दोनों काम करेगा। तो ये बहुत अच्छा किया है। पहले क्या था, यहाँ पे टॉप पे एक अलग से दे दिया था वेब सर्च करने के लिए, तो ये अच्छा किया, यहाँ से हटा के अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो ये अच्छा फीचर आपको मिल जाएगा। अब आप इस फीचर को आराम से यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको चेंजेस मिल जाएगा। आप देख रहे हैं taskbar में ये चेंजेस यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इसके बाद जो अपडेट आया वो कैमरा और Media Player के लिए अपडेट आया है। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में डॉट डॉट दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है।
आप देख रहे हैं यहाँ पे लाइब्रेरी दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, गेट अपडेट के ऊपर आपको क्लिक करके इस दोनों ऐप को आपको अपडेट कर देना है। यहाँ पे अपडेट होने के बाद अब आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे Camera के अंदर चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा Camera के अंदर क्या क्या अपडेट हुआ आया है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप चेक कर लीजिएगा, अपडेट होने के बाद आपका Camera का वर्जन दिखना चाहिए। यहाँ पे आप देखेंगे तो लेटेस्ट वर्जन यहाँ पे आपको दिख जाएगा two zero double two point double two zero six dot two dot zero, ये लेटेस्ट वर्जन है। तो यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा आपके केस में अपडेट हुआ या नहीं, ये चीज आप यहाँ से चेक कर लीजिएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा Camera का थीम यहाँ पे चेंज हो चुका है। यहाँ पे डार्क थीम कर दिया है, पहले लाइट था, यहाँ पे आपको डार्क थीम दिख जाएगा। इसका क्वालिटी भी यहाँ चेंजेस कर दिया है। अब आप इस Camera से बारकोड भी स्कैनिंग कर सकते हैं। यदि आपको बारकोड स्कैनिंग करना होगा तो यहाँ से आप बारकोड स्कैनिंग कर सकते हैं। यदि आपको Camera यूज करना है तो Camera यूज कर सकते हैं। तो ये नया फीचर यहाँ पे ऐड कर दिया है, यहाँ से आप बारकोड भी स्कैनिंग कर सकते हैं। इसके बाद इसके अंदर आपको डार्क फीचर भी मिल जाएगा। यहाँ पे आपको देखेंगे तो यहाँ पे आपको डार्क फीचर इनेबल करने के लिए दिख जाएगा। Camera सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्रो मोड। यदि इनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इनेबल कर सकते हैं। फोटो सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। वीडियो सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। रिलीज सेटिंग आप करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। तो ये चीज का सेटिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसी तरह आपको इस साइड में भी दिख जाएगा। एच आर Camera का क्वालिटी करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। टाइमर सेट करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। तो ये चीज सब फीचर यहाँ पे आपको दे दिया है। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं, आपको इसका क्वालिटी भी अच्छा दिखेगा। तो ये अपडेट हो गया, Camera के अंदर भी अपडेट आया है। इसी तरह आपको Media Player के अंदर भी अपडेट दिख जाएगा। यहाँ पे आप चेक करेंगे तो अपडेट होने के बाद यहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा आपके केस में अपडेट हुआ या नहीं। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा लेटेस्ट वर्जन 11.2206.30.0। इस तरह से ये वाला लेटेस्ट वर्जन आपके केस में भी आना चाहिए अपडेट होने के बाद। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यदि आप यहाँ पे सीडी प्लेयर यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे सीडी प्लेयर के अंदर अब आपको यहाँ पे फॉर्मेट सपोर्टेड कर देगा, यानी ऑडियो फॉर्मेट होता है A S C, W M A, F L A C and A L A C, ये सारा फॉर्मेट अब आपको यहाँ पे सपोर्टेड मिलना शुरू हो जाएगा। यदि आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये सारा फॉर्मेट यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अब आप वहाँ पे फॉर्मेट सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको कौन सा फॉर्मेट चाहिए, ऑडियो का कौन सा फॉर्मेट आपको चाहिए, वहाँ पे आप सेलेक्ट करके अब आप सुन सकते हैं। तो ये नया चीज यहाँ पे ऐड किया है। अब आपको यहाँ पे D N S over T Ls यहाँ पे सपोर्ट मिलना शुरू हो चुका है। यहाँ पे आपको डी एन एस और ओवर टी एल्स आपको टेस्ट करना होगा तो यहाँ से आप टेस्ट कर सकते हैं। तो ये नया चीज यहाँ पे ऐड कर दिया है, अब आप इसको टेस्ट कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पे नया फॉन्ट यहाँ पे अपडेट कर दिया। अब आपको यूनिकोड का जो नया फॉन्ट होता है उसका सपोर्ट भी मिलना शुरू हो जाएगा। इसके बाद इसके अंदर बहुत सारा बग भी फिक्स किया है, वो सब मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे एक एरर आता था पहले, K mode unexpected not handled in net adapter C X dot system, इस तरह का यहाँ पे एक एरर आता था, उस एरर को यहाँ पे सॉल्व कर दिया। अब आपको यहाँ पे ये एरर नहीं मिलेगा। इसके बाद मान लीजिए यदि आप लैपटॉप यूज करते हैं, लैपटॉप में क्या होता है कि बैटरी लो हो जाने के कारण जब ये स्लीप मोड में चला जाता है, वापस आने के टाइम पे ये ब्लैक स्क्रीन ही हो जाता था, वापस सही से काम नहीं कर पाता था, ब्लैक स्क्रीन ही रह जाता था। तो इस प्रॉब्लम को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। अब आपको ये इशू इसके अंदर नहीं मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे आपको विंडोज सेल के अंदर भी कुछ बग था, उस बग को फिक्स कर दिया, यानी परफॉर्मेंस में यहाँ पे कुछ इशू आ रहा था, उस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद जो बग फिक्स किया है, यदि आप देखते होंगे कुछ केस में क्या होता है, स्टार्ट के ऊपर जो ये इफेक्ट आता है, यानी तो नोटिफिकेशन पे आप क्लिक करते हैं तो जो एनिमेशन आता है, ये सारा एनिमेशन के टाइम पे यहाँ पे कुछ केसेस में कुछ इशू आ रहा था, यहाँ पे सही से एनिमेशन नहीं आ पाता था, यहाँ पे ब्लर आ जाता था इफेक्ट के अंदर, तो उस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद यदि आप यहाँ पे कमांड बार क्लोज करते थे तो यहाँ पे क्या होता था, ये क्रैश हो जाता था, यानी एक्सप्लोरर डॉट ई ये क्रैश हो जाता था। इस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद यदि आप वन ड्राइव के अंदर नेविगेशन ऑन करते थे तो ऑन करने के बाद भी यहाँ पे फाइल एक्सप्लोरर क्रैश हो जाता था, तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिया है। अब आप यदि आप कोई भी टैब क्लोज करना चाहते हैं तो इसके लिए आप शॉर्टकट की बटन आप यूज कर सकते हैं। इसके लिए है कंट्रोल प्लस एफ और इसको यूज करके आप इस टैब को क्लोज कर सकते हैं। जो भी टैब आप क्लोज करना चाहते हैं उसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद कंट्रोल प्लस एफ फोर दबा के उस टैब को आप क्लोज कर सकते हैं। अब यदि आप कोई भी जिप फाइल यदि आप राइट क्लिक करके न्यू टैब के अंदर आप ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पे ब्लैक नाम नहीं आएगा, पहले यहाँ पे ब्लैंक आ जाता था, तो वो इशू को यहाँ पे सॉल्व कर दिया। अब आपको यहाँ पे नाम ब्लैक नहीं आएगा। अब यदि आप करंट टैब क्लोज करना चाहते हैं तो कंट्रोल और डब्ल्यू प्रेस करने के बाद उसको क्लोज कर सकते हैं। अब आपको दो टैब पहले क्लोज हो जाता था तो उस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। कंट्रोल प्लस डब्ल्यू दबाने के बाद दो टैब क्लोज नहीं होगा, सिंगल टैब क्लोज होगा। यदि आप यहाँ पे प्रेस करेंगे तो आपको दिख जाएगा सिंगल टैब क्लोज हो रहा है। पहले यहाँ पे दो टैब एक साथ क्लोज हो जाता था, तो इस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। अब यदि आप कंट्रोल प्लस टैब दबा के आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे साइक्लिक में जो इशू था यहाँ पे वो इशू सॉल्व हो चुका है। यदि आप देखेंगे तो यहाँ पे अभी साइक्लिक परफेक्ट तरीके से काम कर रहा है, पहले ये, ये काम नहीं करता था, तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिया है। अब यदि आप टाइटल के अंदर जाके शो फुल पाथ टाइटल करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको टाइटल का पूरा नाम दिखेगा। अब हम बात करते हैं taskbar के अंदर भी कुछ बग्स था। यदि आप मान लीजिए कोई भी सॉफ्टवेयर या कोई भी प्रोग्राम को यदि आप पिंग कर देते थे, उसके बाद उस सॉफ्टवेयर या ऐप को यदि आप डिलीट कर देते थे तो यहाँ से ये पिंग हटता नहीं था, तो इस इशू को यहाँ पे सॉल्व कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे explorer dot E X E crash होने का इशू था, तो उस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिया है। अब आप यहाँ पे स्टार्ट पे control shift plus right arrow click करके पीनेट प्रोग्राम को आप मूव कर सकते हैं। पीनेट जो फोल्डर होता है उसको आप मूव कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट होने के टाइम पे कुछ टाइम पे ये क्रैश हो जाता था, इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिया है। और इसके बाद नरेटो यहाँ पे सही से काम नहीं करता था, तो नरेटो वाला जो इशू था यहाँ पे वो इशू को भी फिक्स कर दिया है। उसके बाद यदि आप यहाँ पे सर्च पे जाकर पावर मोड का यहाँ पे आप सर्च करने की कोशिश करते थे, यहाँ पे पावर मोड इस तरह से आप सर्च करते थे तो यहाँ पे कुछ इशू आ रहा था, तो इस इशू को भी यहाँ पे सॉल्व कर दिया है। सर्च में कुछ यहाँ पे इशू था तो सर्चिंग का जो इशू था उस इशू को भी यहाँ पे सॉल्व कर दिया है। इसके बाद जो आपको चेंजेस मिलेगा यहाँ पे आप देखेंगे तो नेटवर्क इंटरनेट सेटिंग दिखेगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। इसके बाद एडवांस नेटवर्क सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा डाटा यूजेज, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे एक नया टैब ऐड कर दिया है। यहाँ पे देखेंगे तो सिस्टम एंड विंडो अपडेट के लिए कितना डाटा यूजेज हुआ है इसको यहाँ पे ऐड कर दिया है। अब आप इजीली पता कर सकते हैं आपके केस में विंडो अपडेट के लिए कितना डाटा यूज हुआ है, यहाँ पे आप इजीली चेक कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा काम हुआ है, पहले पता नहीं चलता था विंडो अपडेट के अंदर कितना डाटा यूज हुआ है, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं आपके केस में विंडो अपडेट के लिए कितना डाटा यूज हुआ है, यहाँ से इजीली आप पता कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे लिस्टिंग टू डिवाइस ऑप्शन के अंदर यहाँ पे ऑडियो का कुछ स्टॉप वर्किंग का इशू।
इशू आता था, यदि आप रिबूट करने पड़ता था तो वो इशू को यहाँ पे सॉल्व कर दिए हैं। इसके बाद यदि आप ब्लूटूथ एंड डिवाइस के अंदर प्रिंटर स्कैनर के अंदर आप यहाँ पे आते थे तो यहाँ पे आने के बाद कुछ टाइम के बाद यहाँ पे क्रैश हो जाता था कुछ कुछ लोगों को, तो इस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद जो चेंजेस किया है यहाँ पे आप देखेंगे तो इसके अंदर आने के बाद यहाँ पे allow Bluetooth device to find PC इस तरह का यहाँ पे जो ऑप्शन आता है यहाँ पे नहीं दिखता है कुछ कुछ टाइम के केसेस में, तो वही जो इशू था उस इशू को यहाँ पे सॉल्व कर दिया है। इसके बाद यदि आप यहाँ पे क्विक सेटिंग करने के लिए यहाँ पे सर्च करते थे तो यहाँ पे कुछ केस में यहाँ पे क्राइसिस हो जाता था, खासकर जो ए आर एम सिक्सटी फोर का पीसी है उसके अंदर, तो इस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे जो वाईफाई का पासवर्ड करने के लिए जो बॉक्स आता है वो यहाँ पे डिसअपियर हो जाता था, तो इस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। यानी तो आप यहाँ पे क्लिक करते थे यहाँ पे जो बॉक्स आता है वाईफाई कनेक्ट करने के लिए, तो उस इशू को यहाँ पे सोल्व कर दिया, वो अपीयर हो जाता था यानी डिसअपियर हो जाता था, तो उस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद जो माइक्रोसॉफ्ट एजेस का जो प्रोसेस होता है यहाँ पे परफॉर्मेंस के अंदर यहाँ पे सही से नहीं दिखता था, तो इस इशू को यहाँ पे सॉल्व कर दिया। यदि आप यहाँ पे क्लिक करके देखते थे तो इसका जो चाइल्ड वर्जन होता है यानी जो इसके नीचे वाला ये सब पार्ट आता है ये सही से नहीं आता था पहले, तो इस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद और भी बहुत सारा बग फिक्स किया है, यदि आप वो देखना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको अपडेट दिख जाएगा, यहाँ से आप देखेंगे तो यहाँ पे सारा नोट आपको दिख जाएगा, यहाँ से आप नोट पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारा चीज दिख जाएगा, इसके अंदर बहुत सारा बग फिक्स किया है, इसमें बहुत ही मोटा बग फिक्स हुआ है, बहुत सारा बग फिक्स हुआ है, अच्छा बग फिक्स हुआ है। तो अब आप इसको अपने हिसाब से अपडेट कर लीजिएगा, अपडेट करके इसको चेक कर सकते हैं, पहले से बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस भी मिलेगा, तो इसको जरूर आप अपडेट कर लीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.